ज़िंदगी में कभी कुछ अच्छा किया होगा तो फल मिलेगा। A good deed comes round, ये स्टोरी हम देखेंगे, पर उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए अफ्रीका, यहाँ पे इंग्लिश सेटलर्स बहुत है और ये जो बच्चा ये कहानी बताने वाला, ये इसकी मम्मी के साथ हमेशा, उसकी मम्मी डॉक्टर थी और उनकी कार एक मोबाइल क्लिनिक के जैसी थी, जहाँ पे पेशेंट दिखते थे, जहाँ से फ़ोन आता था वो तुरंत निकल पड़ती थी और हर चीज़ उनकी कार में हुआ करती थी, जैसे कि पूरा टी जो कॉटन स्वैब्स होता है, कुछ मलम्स होते हैं, ऑइंटमेंट, कुछ क्लीन करने वाले जो इक्विपमेंट होने चाहिए वो सारे थे। और ये हंड्रेड किलोमीटर रोज़ाना एक एक दो दो दिन पूरा एक एक घंटा एक एक दिन में जितने भी साउथर्न रोडेशिया जो प्लेसेस है, रूरल एरिया है ईस्टर्न का और साउथर्न पार्ट का, ये पूरा पूरा का पूरा कैप्चर कर लेती थी। मानो यहाँ की ज़िंदगी और यहाँ का मरना सब उसके मम्मी के हाथ में ही था। मम्मी जो है ये एक वैक्सीनेशन प्रोग्राम अटेंड करती थी, चलाती थी हर गांव में, हर आदमी के और हर आदमी, बच्चा, बूढ़ा, जवान जो भी है उसको देने का काम करती थी। स्मॉल पॉक्स हो गया, डिप्थीरिया हो गया, ट्यूबरक्लोसिस हो गया, पोलियो हो गया, ऐसे अनेक सारी बीमारियों के लिए जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स अटेंड किए जाते हैं, जहाँ पे ज़िंदगी की कोई कीमत नहीं है, उस जगह पे ये औरत अकेली अपने बेटे के साथ कार में बैठ के जाती थी और उन लोगों को दवाइयाँ देती थी और ये जर्नी ऐसे ही चालू रखती थी। वो मन में कभी कोई भी बात नहीं लाती थी। वहाँ पे मोज़म्बिक्यू, यहाँ पे जो प्लेसेस थी, यहाँ पे वॉर चालू था और उसे उस दिन उसका कोई लेना देना नहीं था। पोर्तुगीज जो लोग थे और जो जिम्बाब्वे के लोग थे उनके बीच में। अब जो ये जो पीपल्स है ये अपने फ्रीडम के लिए वहाँ पे बहुत सारे ये करते थे, मतलब प्लानिंग करते थे, वॉर होता था, झगड़ा होता था, उससे इससे को कोई लेना देना नहीं। बॉर्डर के उस पार से इस पार से कहीं से भी लोग आते थे तो वो उनको वैक्सीनेशन करती थी, वो उसको अलाउड नहीं था, आ, फिर भी वो करती थी क्योंकि वो उसका वो बोलती थी कि ये इसी के लिए मेरी ज़िंदगी बनी है, दुश्मन कौन है, दोस्त कौन है, ये डॉक्टर नहीं जानते, डॉक्टर ये जानते हैं कि दवाई देना है, बीमार लोगों को आ, अच्छा करना है। और पोलियो के वैक्सीनेशन के लिए ये जो बच्चा हमें स्टोरी बता रहा है ये हमेशा ये मदद करता था। और उसके बाद में मीठी सी जो शुगर लम्स होती है वो भी बच्चों को वो देता था। इवन उनके साथ जो असिस्टेंट रहता था वो भी जो छोटे छोटे बॉटल्स रहते थे उसमें पिंक कलर का दवाई डाल देता था और वो सोल्यूशन जो रहता था, वो लम्स जो शुगर लम्स बोले जाते हैं, ये बच्चों को दवाई पिलाने के बाद बच्चों को दिया जाता था। इसमें से छोटी छोटी टैबलेट जो होती है वो खुद ही अपने हाथ से वो जो बीमार लोग हैं उनके वो मुँह में डाल देता था। इस तरह से वो भी अपनी मम्मी को मदद कर रहा था। एक बहुत अच्छा काम ये लोग दोनों भी, मम्मी और ये बेटा दोनों भी कर रहे थे। और जैसे कि उस एरिया के लिए वो भगवान ही बन गए थे। और ये बिल्कुल वो कोई भी गोरा है, काला है, अपने देश का है, अपने देश का नहीं है, उन्हें कुछ लेना देना नहीं था। नाइनटीन सेवेंटीज़ में यहाँ का एरिया बहुत ही बिगड़ गया था। यहाँ तक कि यहाँ पे आना जाना भी बंद हो गया था। और इतने वो और इतने झगड़े, इतनी गोला बारूदें, इतनी बंदूकें चलती थी कि यहाँ पे जाना अब मुसीबत से खाली नहीं था। इसलिए वो लड़का जो है ना, वो यहाँ से दूर हो गया, उसकी मम्मी पता नहीं उसे, लेकिन वो तो यहाँ से पूरी पढ़ाई करने के लिए बाहर चला गया था। यहाँ के लोगों के घर जलाए दिए गए थे, यहाँ के लोगों के खेतों को आग लगाई दी गई थी, आप देख सकते हैं एनिमेशन में। और ऐसे लोग तबाह हो गए थे। यहाँ पे नियरली दस साल तक तो कोई आदमी दिखाई नहीं दिया। माउंटेन एरिया पूरा का पूरा खल्लास हो गया था, पूरी पॉपुलेशन ख़त्म हो गई थी यहाँ की। और जो लड़का हमें स्टोरी बता रहा है, ये अफ्रीका से इंग्लैंड के लिए निकल पड़ा था। और बाद में वो जब वापस आया तो उसे पता चला कि जिस एरिया में वो जाया करता था वो अब जिम्बाब्वे के रूप में वहाँ पे हो गया है। और वहाँ पे बहुत सारी मौतें, वहाँ पे जो प्लेसेस है इतनी दर्दनाक किसे वहाँ पे होते हैं कि लोग वहाँ पे जाते नहीं हैं। अब ये जो है ये डॉक्टर नहीं बनाए, ये जर्नलिज्म बना है द लंदन संडे टाइम्स के लिए। ये journalism as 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 a journalist काम करता है। और बाद में उसे पता चला कि 1986 में साउथ अफ्रीका के लिए उसे पेपर लिखना था, लोगों से बातचीत करके उसके बारे में इंफॉर्मेशन निकालना था। तो उसे एक काम दिया गया था कि वो जाओ और वहाँ से लोगों की इंफॉर्मेशन निकाल के लाओ, लोगों के बारे में लोगों का क्या कहना है, क्या महसूस करते हैं, ज़िम्बाब्वे की लोग जो है अभी भी वहाँ पे है क्या, उनको अपनी प्लेसेस चाहिए क्या, उनको आज़ादी चाहिए, उनको क्या सोचते हैं, वो वॉर जो हुआ था उसके बाद में ज़िंदगी कैसे तहस नहस हो गई है, किसको क्या मिला है, किसको क्या, ये सारी की सारी जो इंफॉर्मेशन निकालने के लिए वो उस एरिया में चला गया जिस एरिया में हालांकि उनको जाना बिल्कुल बना मना था। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ जो युवा जवान बच्चे हैं ये मौजूद को इसको फ्री करने के लिए अभी भी लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आ, जो एक आ, रोकने के लिए उनको आना जाना रोकने के लिए एक प्लेस लगाई गई थी। और यहाँ पे ये जब आते हैं, हमारा हीरो जो हमारी स्टोरी बता रहा है, ये जब आते हैं तो वो बोलते हैं कि एज ए जर्नलिस्ट भी आप अंदर नहीं जा सकते उस एरिया में। लेकिन तभी प्रिंस चार्ल्स की गाड़ियाँ वहाँ से जा चुकी होती है और जा, जाते समय अब ये भी इसी अंदर घुस जाता है, ऐसे कि हम भी इनके साथ ही है चार्ल्स प्रिंस के साथ, और वो अंदर घुस जाते हैं। और बाद में जैसे जैसे वो गाड़ियाँ आगे आगे चली जाती है, इनके साथ ही हमारी मतलब ये हीरो की भी गाड़ी चली जाती है, ये अलग हो जाता है। और मोज़ाम्बिक्यू ये जो बॉर्डर है यहाँ पे एक और आधा दिन ऐसे डेढ़ घंटे डेढ़ दिन वहाँ पे रहता है। लोकल लोगों के मिशनरीज के पास जितनी भी बातें हैं स्टोरीज है, वो सारे के सारे कैप्चर करने की कोशिश करता है। तभी सेकंड दिन जब आता है वो ट्रेडिंग स्टोर में घुस जाता है। ट्रेडिंग स्टोर में स्टोर में घुसने के बाद वहाँ का जो हालत होता है, वहाँ का जो नज़ारा होता है, बहुत ब्यूटीफुल होता है, बहुत ब्लैकिश ब्लैकिश लगाई जाती थी। और वो वहाँ पे बोल जाता है, पूछता है कि भाई बॉर्डर के उस पार से कोई रिबेल्स लोग आप लोगों को दिखाई दिए क्या? अब वो बड़ी ही गहरी नज़र से उसे देखता है, वो स्माइल भी करता है, लेकिन वो स्माइल जो है, जैसे उसका क्वेश्चन पूरा हो जाता है, वैसे वो गलत मतलब वो भाग जाती है वो स्माइल और उसका सीरियस नेचर बन जाता है तभी पीछे से हाँ वो जो वहाँ पे स्टोर का फर्नीचर है, उसके पीछे से कुछ आवाज़ आती है कि कौन हमें पूछ रहा है, ऐसे आवाज़ें आती है और उसे तब अंदर ढकेला जाता है, वहाँ पे सिक्स सेवन आदमी बैठे हुए हैं और उनके हाथ में राइफल है, रशियन राइफल्स है। पीछे कोई लोग टेबल पे बैठे हुए हैं और वो टेबल पे बैठे हुए लोग जैसे कि मिसाइल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए वॉल को लगे हुए जो रशियन राइफल्स है और रॉकेट लॉन्चर्स यहाँ पे बैठे हैं। ये सारे अपने डिस्कशन चालू है, वो सोडा पी रहे हैं, ये लोग बहुत ख़तरनाक है, ये कोई भी समझ सकता है और इनके बीच में अब हमारा ये स्टोरी राइटर जो है, हमारा राइटर है, वो घुस गया है और वो बोलता है कि मैं इन लोगों से बात की, बातचीत करना चाहता हूँ, इनके बारे में इंफॉर्मेशन मुझे ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है, क्या ज़रूरी है, ये सब पूछताछ करते हुए जो उनका लीडर है वो उसके हाथ बाँध देता है, बंदूकों से, राइफलों से लोग उसको घेर लेते हैं और उनका जो मेन कैप्टन होता है उसके पास उसे ले जाने के लिए निकल पड़ते हैं। भाई तुमको पूछताछ करनी है, तुमको बातचीत करनी है, तुमको हमारे साथ कम्युनिकेशन करना है तो ठीक है, चलो चलो चलो, ऐसे करके उसको एक जो आ, बहुत ही रफ एंड टफ जो सर्जन है उसके साथ में उसे लिया लेके जाना लेके जाना लिया जाता है। उसने एक अजीब सी टोपी पहनी हुई है जो उसके जो पर्सनालिटी है उससे बिल्कुल मैच करती हुई दिख रही थी। वो आदमी बड़ा ही बेरहम था, वो कभी उसे लातों से गुस्सों से मार के सच्चाई क्या है ये जानने की कोशिश कर रहा था और इसके लिए जो पॉसिबल होता है वो सारे चीज़ें वो करता था, दबोचता था, लात मारता था, गालियाँ देता था, गंदा गंदा बोलता था और बड़ी बदतमीज़ी से उसके साथ पेश आ रहा था। फिर भी हमारा जो हीरो है वो बोलता था कि एक देखिए, मैं कोई आपके लिए डिटेक्टिव नहीं हूँ, एक सर्वसाधारण आदमी हूँ, मैं भी आप लोगों को जानता हूँ, आप भी मुझे जानते हैं, लेकिन आप मुझे गलत समझ रहे हैं। और बाद में दूसरे दिन, फाइनली दूसरे दिन वो उनका जो लीडर है, जो एक टिंगू आदमी है और थोड़ा सा चिंताग्रस्त है, उसके पास उसे लेके जाया जाया जाता है।
वो जो टिंगू आदमी है उसका डिनर तब तक रेडी हो जाता है। एक्चुअली उन लोगों के बीच में जो बातचीत हो रही होती है वो अपने राइटर को बिल्कुल समझ में नहीं आ रही होती है, क्योंकि उसका लैंग्वेज जो है वो अलग है और इनका लैंग्वेज अलग है। वो जो है ना वो उनकी मदर टंग बोल रहे होते हैं। और हीरो आज से आप लोगों को पता है कि बचपन में मम्मी के साथ जाया करता था, जो कुछ दो चार वर्ड उसने सोचने थे, सोचे थे, देखे थे, वो उसे याद है। बाकी का पूरा का पूरा लैंग्वेज तो उसे पता नहीं था। फिर भी वो जो एक दो डायलॉग जो हमेशा चीना लोगों का वो सुनता था, एज ए जैसे कि हम नमस्ते, गुड मॉर्निंग ऐसे विश करते हैं, वैसे कुछ एक विश करने वाला जो एक डायलॉग था वो ही उसे याद था। और जब वो बातचीत कर रहे थे तब ये ये सुन रहा था, जैसे कि उसे बहुत समझ रहा है, ऐसे कुछ दिखा रहा था, लेकिन रियलिटी रियलिटी में ऐसे है कि उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था और उसे रिमेंबर भी नहीं हो रही थी उनकी लैंग्वेज। फिर भी उसने अपने लैंग्वेज में कुछ बोला और बोलने के बाद जो टिंगू आदमी है वो बोला, ये तुम्हें किसने सिखाया, ये लैंग्वेज तुमने कहाँ से सीखी? तब वो बताने लगा, देखिए भाई चिमानी जो माउंटेन्स है यहाँ पे मैं आया करता था एज ए बॉय जब मैं हुआ करता था। तब उस कैप्टन ने पूछा तुम्हारी फैमिली का नाम क्या है? तो वो बोलता है कि गॉडविन, गॉडविन। और वो गहरी सोच में पड़ गया क्योंकि ये नाम उसने जाना पहचाना लग रहा था। तभी उसने बोला, पूछा क्या तुम्हारी मम्मी डॉक्टर थी उस साइड से? तब लड़का बोलता है हाँ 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 बिल्कुल, मेरी मम्मी गवर्नमेंट मेडिकल ऑफिसर थी और वो मिलशेट जो एरिया है, डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे वो आया जाया करती थी। सेकंड पार्ट देखिए, उसने तुरंत ही हा, अपना हाथ आगे कर दिया और स्माइल करते हुए, जैसे अफ्रीकन हैंडशेक करते हैं वैसे, ओ तुम्हारी मम्मी ने मुझे वैक्सीनेट किया था जब मैं छोटा बच्चा हुआ करता था तब। और उसने तब भी बोलते बोलते अपनी स्लीव जो है वो ओपन करके जो वो निशान होता है वैक्सीनेशन का वो उसको दिखाया और बाद में पूछा कि आ, क्या तुम भी तुम्हारे माँ के साथ वहाँ पे हेल्प करने के लिए आया करते थे? तब उसने लड़के ने बोला हाँ बिल्कुल मैं आया करता था। तो वो टिंगू आदमी बोलता है कि हाँ मुझे याद है कि एक शुगर लम्स का जो दिया करने का काम लड़का करता था, क्या तुम वही लड़के हो, मुझे याद है तुम हमेशा वो हमारे खट्टी वो गंदी वाली दवाई देने के बाद वो शुगर लम्स मुझे देते थे, मुझे याद है, मुझे याद है। देखो मैं भी अब तुम्हारे मम्मी के दवाई से कितना तंदुरुस्त हेल्दी हो चुका हूँ। और पहले जो लात बुक्के घूसो खाना वाला जो अपना राइटर है वो अब एज ए गेस्ट उन उनका जो मेन कैप्टन वो टिंगू आदमी उसके पास बिल्कुल पास जाके बैठ गया। और तभी जिसने उन्हें मारा था उसे बिल्कुल गंदा लगा कि मैंने अपने गेस्ट के साथ ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए था। बाद में बाइज्जत जैसे पूरी इज्जत के साथ उसका पूरा सामान, उसके फ्रेंड, उसकी गाड़ी सब लाया गया, उनके साथ बाकायदा एक फ़ोटो भी लिया लेके गया। और जो वो भद्दी टोपी वाला जो आदमी था वो उसके शोल्डर पे हाथ रख के ऐसे खड़ा था जैसे कि मानो बहुत दिनों से उनकी जान पहचान है। और शोल्डर पे रखना मतलब उसको उसको ऊपर बिलीव हो गया था। और जो फोटोग्राफ वहाँ पे उस दिन खींचा गया था, ये आज भी राइटर के पास है। राइटर वो फ़ोटो को देख के बोलते हैं कि मुझे याद है कि हमने कुछ अगर अच्छे काम किए हैं तो उसके फल हमेशा मिलते हैं। तो आप भी एक अच्छा काम कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, भाई कुछ तो डोनेट कर दीजिए। धन्यवाद।